हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइब फिलाल अर्वन केजिवाल लाइब प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं सुनिए क्या कह रहे हैं साथ लोगों की टोटल अभी तक मृत्ति हो गई है पिशले 24 घंटे में एक वेक्ति की मृत्ति हो गई है 25 लोग ICU में है आठ लोग वेंटिलेटर पे हैं बाकी लोगों की स्थिती स्टेबल है पिशले कुछ दिनों में शायद आप लोगों को ऐसा लगा होगा कि दिल्ली के अंदर केस बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं मैंने पिशले दो दिन में भी कहा था कि एक कारण उसका है कि मरकज के केस बहुत तेजी से बढ़े जैसे 523 में से 330 केस तो मरकज के ही हैं मरकज के केस बहुत ज़ादा तेजी से बढ़े जिस वज़े से और दूसरा एक कारण है कि अब हमें टेस्टिंग किट मिल रही है तो हमने टेस्टिंग बहुत बढ़ा दिये पिछले कुछ तिनों में और हम चाहते हैं कि जो भी टेस्ट कराना चाहिए उसका टेस्ट हो और ताकि जो कोरोना के पेशेंट्स हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा सके उनको ट्रीट किया जा सके उनके कॉंटेक्ट्स को आइडेंटिफाई करके उनको कॉरेंटाइन या उनको आइसुलेट किया जा सके ताकि वो आगे लोगों को ना फिलाएं तो जितनी ज़्यादा हम टेस्टिंग करेंगे उतनी ज़्यादा हम कोरोना को रोकने में कामयाब होंगे ये दूसरे देशों में भी जैसे साउथ कोरिया सबसे कामयाब माना जाता है साथ कुरिया ने भी यही टेखनीक अपनाई थी कि ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग की थी अब दिली के अंदर भी हम खूब टेस्टिंग करने वाले हैं एक छोटा सा जैसे मैं अगर आकड़ा दूँ तो 25 अपरेल के आसपास हमारे 100-700 डेली टेस्टिंग हो रही थी और उसके बाद एक अपरेल के बाद से लगबग हम 500 डेली टेस्टिंग कर रहे हैं 500 से भी जादा 1000 के करीब डेली टेस्टिंग हमारी पहुंच रही है और इसको बाते आने वाले समय में बढ़ाते जाएंगे हमने एक लाख टेस्टिंग किट्स के ओर्डर दे दिये हैं शुकरवार को से एक लाख टेस्टिंग किट आ जाएंगी और लगबग 6,94,000 लोगों को डिनर कराया था मेरी आप सब लोगों को मेरा भरोसा है विश्वास है कि एक भी आदमे को दिल्ली के अंदर हम भूखे नहीं सोने देंगे हम लोग जैसे मैंने बताया 6,90,000 लोगों को हमने लंच कराया और 6,94,000 लोगों को हमने डिनर कराया लेकिन इसके अलावा मैं जानता हूँ कि बहुत सारे लोग समाज के अपने अपने स्थर के उपर खाने के पैकेट्स बाट रहे हैं अपने अपने स्थर के उपर लोगों को खाना खिला रहे हैं जैसा मैंने बताया था 71 लाख लोग जो राशन कार्ड धारी हैं उनको हम हर व्यक्ति को 71 लाख लोगों को हर व्यक्ति को 7.5 किलो राशन मुफ्त दे रहे हैं ऐसे बहुत सारे लोगे जिनके अस राशन कार्ड नहीं है लेकिन वो भी बहुत गरीब है उनको भी अभी खाने की दिक्कत हो रही है उन लोगों को कल से राशन मिलना चालू हो जाएगा तो कल 421 स्कूलों से उनको राशन बटना चालू होगा हमने 10 लाख लोगों को हर व्यक्ति को प्रती व्यक्ति को 5-5 किलो राशन दिया जाएगा 4 किलो गेहूं 1 किलो चावल हमने सब के लिए राशन का इंतिजाम कर लिया अभी शुरू में दस लाख लोगों के लिए इंतिजाम किया है लेकिन अगर कम पड़ गया तो हम और भी राशन ले लेंगे केंदर सरकार से इस मामले में हमें केंदर सरकार से पूरा सहयोग मिल रहा है मेरी आप सब लोगों से विंती ये है सभी MLA, सभी MP, सभी कांसलर्स वो लोग भी सुनिश्चित करें कि भीड नहीं लगनी जाए है अगर महाँ भीड लग गई तो सारा lockdown का असर खतम हो जाएगा सोशल डिस्टेंसिंग मिंटेन करनी है और आप को हाय तौबा करने की जरूरत नहीं है आप धीरे धीरे आएए थोड़े लोग कल आएं, थोड़े लोग परसों आएं थोड़े लोग उसके अगले दिन आएं ये आपका खुलाए चिंता मत कीजिए एक एक विक्ति को हम राशन दिलाएंगे राशन खतम भी हो गया और राशन ले लेंगे हम केंदर सरकार से आपको राशन जरूर देंगे लेकिन कल से कृपया करके भीड़ मत कीजिएगा 421 स्कूलों में कल से राशन बटने जा रहा है अभी फिलहाल 10 लाख लोगों का इंतजाम किया है लेकिन और भी इंतजाम कर लेंगे अगर जरूर पड़ी तो मैं पिछले दो दिन दिन से कह रहा था कि हमें PP किट्स की कमी है लेकिन हमारे पास केंदर सरकार की चिठी आई है कि 27,000 PP किट्स वो हमें एलोट किया है उन्होंने इसके लिए हम केंदर सरकार का शुक्रिया आदा करते हैं हमें उमीद है शायद ये PP किट्स कल या परसो तक हमारे पास डिलिवर हो जाएंगी और उसके बाद से दिल्ली में जो हमारे डॉक्टर्स हैं उनकी सुरक्षा के लिए एक बहुत महतोपून कदम होगा तो हम सब लोग मिलके इस लडाई से जूज रहें केंदर सरकार, दिल्ली सरकार, सभी दिल्ली के लोग और मैं उमीद करता हूँ कि हम इस लडाई में जरूर कामयाब होंगे आप स्वस्थ रहें, आपका पूरा परिवार स्वस्थ रहे ऐसे मैं प्रभु से कामना करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया दिल्ली की स्थिती क्या है, कोरोना से इस जंग में वो बताते हैं टेस्टिंग के लिए एक अप्रेल के बाद से 500 से ज्यादा टेस्टिंग रोज हो रही है यह आकड़े उन्होंने दिया, एक लाग टेस्टिंग किट के बारे में भी उन्होंने खुलासा किया बिना काड़ वालों को भी कल से राशन मिलेगा यह आश्वासन देते हुए दिल्ली के सीम अर्विन केजरीवाल झालक्रीवाल झालक्रीवाल झालक्रीवाल